भगवान के नाम में इतनी शक्ति। बाबा तुलसीदास जी प्रभु नाम की महिमा का वर्णन करते हैं। भगवान इस पृथ्वी पे आए और अपने नाम की महिमा छोड़ करके गए। एक एक सृष्टि का कण कण, पत्ता पत्ता, हर एक स्थान प्रभु का नाम गाता है। आप वृंदावन में जाएंगे तो कोई बड़े बड़े मंत्र उच्चारण करने वाले लोग आपको नहीं मिलेंगे, सब बोलेंगे राधे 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 राधे। रिक्शे वाला भी राधे राधे, रिक्शे वाला हॉर्न नहीं बजाता वहाँ पे, राधे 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 राधे। चाय वाला भी बोलता है राधे राधे। ये भक्ति है, ये प्रेम है। सोचिए, विचार करिए, जिस परमात्मा के नाम में इतनी महिमा, वो प्रभु इस पृथ्वी पे आया हमारे लिए। प्रभु श्री राम ने कितने कष्ट सहे, कितना दुख सहा। मेरे गोविंद ने, मेरे कन्हैया ने ब्रज में इतनी लीलाएं की, इतने राक्षसों को मारा, इस पृथ्वी में आकर के गौ माता को चराते हुए पूरी पृथ्वी में पैदल पैदल घूमे। और हम आज उसी देश में, उसी गोपाल की धरती में, मुझे बड़ा दुख लगता है जब मैं आसपास कहीं इंग्लैंड में, लंदन में या दूसरे देशों में कहीं भी भ्रमण कर रही होती हूँ और बीफ देख करके बड़ा दुख होता है। और जब मैं लोगों से पूछती हूँ तो लोग मुझे कहते हैं सबसे ज़्यादा बीफ अगर निर्यात होता है कहीं से तो वो भारत से होता है। और हमारी आंखें शर्म से झुक जाती हैं, क्योंकि जिस धरती पे हम गावो विश्वस्य मातरः का सूत्र देते हैं, उसी धरती पे गौ माता की हत्या हो रही है। चंद रुपयों के लालच में कसाई गौ माता को लेकर के जाता है और काट देता है। हमको तो सिर्फ ये लगता है कि गौ माता को काट दिया जाता है बूचड़खाने। कभी विचार करिए किस प्रकार से, कितनी बर्बरता से उस गौ माता के साथ व्यवहार किया जाता है। जब इस गौ माता को ले जाकर के बूचड़खाने में रखा जाता है तो चार पांच दिन तक उसे भूखा रखा जाता है। उसके बाद उसके ऊपर उबलता हुआ पानी, खौलता हुआ पानी डाला जाता है ताकि उसके शरीर से चमड़ा फूल करके निकल जाए। जिंदा शरीर से उसके चमड़े को निकाल लिया जाता है। अभी भी उन दुष्ट पापी कसाईयों का मन नहीं भरा और गौ माता को उल्टा लटका दिया जाता है, उसके गर्दन पे छुरी चलाई जाती है और शरीर से सारा एक एक बूंद खून निकाल लिया जाता है और उसके बाद उसको काट के उसके मांस को निर्यात करते। उस बेचारी ने एक खूंटे के सिवा, एक रस्सी के सिवा और थोड़ी सी घास के सिवा कभी कुछ नहीं मांगा। हमने बांध करके रख दिया, वो बंधी रही, हमने खोल दिया, वो खुश रही। दस दस पांच पांच गाड़ियां रखने के लिए, घर में दस सदस्य हैं, दस गाड़ियां होंगी, दस गाड़ियां पार्क करने के लिए जगह है, लेकिन एक गौ माता को रखने के लिए हमें जगह नहीं हो पाती। बड़ी बड़ी पार्टियां करने के लिए बहुत पैसे आ जाते हैं। बेटे की शादी होती है तो हमें कंपटीशन करना है कि उसने तीन सौ करोड़ रुपए खर्च किए तो मैं पांच सौ करोड़ रुपए बेटी की शादी में खर्च करूंगा। लेकिन करोड़ तो छोड़िए, हम सौ रुपए भी गौ माता की सेवा के लिए समर्पित नहीं करना चाहेंगे।
कहाँ जा रहा है हमारा जीवन? जिसने हमें दूध पिला करके बड़ा किया, जिसने हमें पाला, दूध पिलाकर जो हमें रही युगों से पाल, उस गौमां का देश में आज बुरा है हाल। वधिकों के हाथों बिकी दे रही प्राण अकाल, अपने इस गौवंश की रक्षा करो गोपाल। हे गोविंद, अब तुम ही हो जो गौ माता की रक्षा कर सकते। क्या बिगाड़ा किसी का गौ माता ने? अगर गौ माता की रक्षा नहीं कर सकते तो उस गोपाल की भी पूजा करने का कोई फल आपको मिलने वाला नहीं है। मैं कहती हूँ प्रतिदिन एक रोटी गौ माता को खिलाए, और रोटी नहीं खिला सकती तो अपने घर में गुल्लक रखे। जैसे अपने बच्चों के नाम पे एफ डी करते हो, पैसे जमा करते हो, वैसे पूरी दुनिया में रह रहे हिंदू सनातनी अगर एक एक गौ माता की रक्षा का भी संकल्प उठा लेते हैं तो भारतवर्ष से गौवंश हत्या अपने आप बंद हो जाएगी और गोपाल के उस परंपरा को हम पुनः निभा पाएंगे।